दोस्तों जीवन में कई बार उतार चड़ाव आते रहते हैं। हम दुखी और हतास हो जाते हैं। ऐसे में एक कविता है जो हमें थोड़ी उर्चा और थोड़ी हिम्मत प्रदान कर सकती है। दोस्तों इस कविता को कई लोग हरिवन्स राय बच्चन जी द्वारा रचित मानते हैं। लेकिन असल में इसके रचैता है सोहनलाल द्विवेदी जी। जीहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं कोशिश करने वालों की हार नहीं होती कविता की। आज हम इसी कविता का पाठ करते ह लहरूं से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती नन्ही चीटी जब दाना लेकर चलती है, चड़ती दीवारों पर सौबार फिसलती है मन का विस्वास रगों में साहस भरता है, चड़कर गिरना, गिरकर चड़ना न अखरता है आखिर उसकी महनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती डुबकिया सिंधु में गोता खोर लगाता है, जाजा कर खाली हाथ लौट कर आता है मिलते नहीं सहजही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगुना उत्साह उसी हैरानी में मुठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो जब तक न सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम, संगर्श का मैदान छोड, मत भागो तुम कुछ किये बिना ही, जै जै कार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती जै आ दोस्तों कोशिश करते चाहिए, और जीवन में आपको सफलता आवश्य मिलेगी उम्मीद है दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आई होगी ऐसी ही कविताएं सुनने के लिए इस चैनल को आवश्य सब्सक्राइब करें बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद